Hello everyone, myself is Muhammad Umar. In this video I am going to explain chapter 12 A Common Man. So this is the chapter of uh, uh, moral science subject of class 5th. तो story is starting from here कि एक बार राज नाम का एक व्यक्ति रहता था। उसका मतलब वह मिडिल एज का आदमी था, यानी अधेड़ आदमी था। उसका जन्म एक गरीब परिवार में हुआ था, लेकिन उसके माता पिता ने उसका लालन पालन यानी पालन पोषण अच्छी तरह से किया था। उसके पिता एक वेल्डिंग की दुकान के मालिक थे। वह अपने परिवार के अच्छे से गुजारा करने के लिए वहाँ पर दुकान पर लगभग बारह घंटे से ज़्यादा एक दिन में काम किया करते थे। हालांकि राज के पिताजी ज़्यादा जो है पैसा नहीं कमा पाते थे जिससे कि वो अपने परिवार को लग्जरी लाइफ दे प्रोवाइड करा सकें, यानी कि आरामदेह आरामदायक जीवन उपलब्ध करा सकें, इतना पैसा नहीं कमाते थे। राज एक एवरेज स्टूडेंट था अपने स्कूल में, मतलब मध्यम बीच का था, ना ज़्यादा अच्छा था ना ज़्यादा कमज़ोर था, वो एवरेज स्टूडेंट था और लगभग सिक्सटी परसेंट मार्क्स वो ले आया करता था। राजू का सपना एक डॉक्टर बनने का था, हालांकि उसके मार्क्स यानी कि जो नंबर थे वो बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं थे, तो उसकी जो इच्छा थी जो पढ़ने की वो कोर्स वो नहीं कर सका, इसलिए तो उसने एक बैचलर डिग्री कोर्स ज्वाइन किया और कंप्लीट करके एक कंपनी में जॉब करने लगा, नौकरी करने लगा। उसकी लाइफ में कोई बहुत ज़्यादा प्रभावशाली चेंज नहीं हुआ था, बदलाव नहीं हुआ था। उसके पिताजी अभी उसकी अपनी वेल्डिंग शॉप में, अपनी वेल्डिंग की दुकान में काम करते थे और अपने परिवार के रहन सहन के लिए पैसा कमाते थे। परमानेंट जॉब के बाद उसके माता पिता उसकी शादी करना चाहते थे और उसके नेटिव टाउन, नेटिव टाउन का मतलब होता है जिस जगह, जिस कस्बे में, जिस शहर में जन्म हुआ हो, वहाँ से एक, वहाँ की, वहीं की एक महिला से उसकी शादी हो गई और उसको जॉब में भी यानी नौकरी में भी प्रमोशन मिल गया। कुछ सालों के बाद उसके सुंदर से दो ट्विन लड़के हो गए। ट्विन का मतलब होता है जुड़वा, जुड़वा लड़के हो गए। बाद में राज ने मतलब बाद में राज जो है बहुत अच्छी सैलरी कमाने लगा था, यानी कि बहुत अच्छी तनख्वाह उसे मिलने लगी थी और उसने लग्जरी लाइफ जीना, लग्जरी लग्जरी जीवन जीना शुरू कर दिया। लग्जरी जीवन का मतलब ये होता है आरामदायक, जिसमें बहुत सारी विलासिता हो, ऐसे जीवन जिसमें बहुत विलासिता की चीज़ें खरीद सकें, ऐसा जीवन शुरू कर दिया उसने। उसने अपने लिए एक नया घर और नई कार खरीदी। उसकी कुछ लग्जरी चीज़ें मतलब ऐसी थीं जो वास्तव में अननेसेसरी थीं, यानी कि अनावश्यक थीं। उसकी जैसे कि उसकी कंपनी ने उसको एक कार दे रखी थी, हालांकि फिर भी उसने एक नई कार खरीदी। छः सात साल के बाद राज के जो हैं, जो लग्जरी लाइफ स्टाइल था, आरामदेह लाइफ स्टाइल था, उसकी वजह से वो अपने जो हाउस होल्ड यानी घर के जो खर्चे थे उसको मैनेज नहीं कर पा कर पा रहा था उनकी वजह से। और अपने बच्चों की जो एजुकेशन थी उसके लिए भी अफोर्ड भी नहीं कर पा रहा था, यानी कि एजुकेशन भी सही से नहीं दिला पा रहा था और जो ज़रूरी चीज़ें होती हैं लाइफ की वो भी नहीं कर पा रहा था, उनमें भी प्रॉब्लम आ रही थी। उसके पिताजी बीमार हो गए और लगातार काम भी नहीं कर सक रहे थे वेल्डिंग शॉप पर। तब उसने जो है राज से क्या काम किया कि कुछ मतलब उनके राज के पिताजी ने राज से इलाज के लिए कुछ पैसे और घर के खर्चे के लिए भी कुछ पैसे मांगे। तब राज जो कि पहले से ही फाइनेंशियल संकट में था, यानी कि जो आर्थिक संकट, फाइनेंशियल क्राइसिस का मतलब होता है आर्थिक संकट, जो राज पहले से ही आर्थिक संकट से जूझ रहा था, वो अपने माता पिता पर चीखा, शॉर्टेड मतलब चीखा, और उनसे कहा कि उसके पास कोई पैसा नहीं है उनकी मदद करने के लिए। राज ने खूब गुस्सा होकर कहा कि उसके पास कोई भी पैसा उनकी मदद करने के लिए नहीं है। और राज ने अपनी कंप्लेन करना अपने पेरेंट्स से जारी रखा और कहा, तुमने मुझे भी कभी जो है अच्छे स्कूल में नहीं भेजा, मेरे लिए कभी अच्छे अच्छे कपड़े नहीं बनाए, नहीं दिए, तुमने मुझे कभी जो है शायद ही मेरी पसंद की जो खाना है वो खिलाया हो, और मैं आज जो है ए, कुछ वैरायटीज ऑफ हुए, मतलब बहुत सारे खाना का आज तक टेस्ट करने में अनेबल रहा, मतलब मुझे मिला ही नहीं टेस्ट करने के लिए, जायका ही नहीं लिया मैंने बहुत सारे भोजनों का। मेरे जब जो है कम मार्क्स आया करते थे तब तुमने कोई भी खर्चा ऐसा नहीं किया जो मेरी एकेडमिक स्थिति को ठीक कर सके, और इस वजह से मुझे लगभग दसियों साल अपनी लाइफ को, अपने जीवन को सेटल करने में लग गए। अब मैं, अब भी मैं जो है पैसे के लिए संघर्ष कर रहा हूँ, अब फिर से मैं पैसे के लिए संघर्ष कर रहा हूँ, और तुम भी, तुमने मेरी कोई मदद नहीं की, और एक और तुम मुझ पर वजन भार बन के आ गए हो, बर्डन बन के आ गए हो। Do not come to me again, मेरे पास दोबारा मत आना। ये इतनी सारी जब बातें कहीं तो his parents left shattered, यानी उनके पेरेंट्स जो थे वो चूर चूर होकर चले गए, यानी उन्हें बहुत दुख हुआ। एक सप्ताह के बाद जब राज अपने ऑफिशियल टूर पर था, ऑफिस की तरह जो टूर होता है उस पर था, ऑफिशियल टूर पर, तो वो एक लड़के अर्जुन से मिला, जिसका नाम अर्जुन था, उस लड़के से मिला। वह टॉयज़ बेच रहा था, खिलौने बेच रहा था। अर्जुन ने उससे पूछा, वो अर्जुन ने राज से कुछ चीज़ें, कुछ खिलौने खरीदने के लिए प्रार्थना की। राज ने पूछा अर्जुन से कि, कि तुम जो है पढ़ाई की बजाय खिलौने क्यों बेच रहे हो? तो अर्जुन ने उत्तर दिया, मेरे पिताजी एक को एक साल पहले एक एक्सीडेंट हो गया, उसमें उनका हाथ खो गया, यानी कि हाथ वो अपना खो चुके हैं, हैंड खो चुके हैं, वो अब वर्क नहीं कर सकते, काम नहीं कर सकते। मेरी माँ कुछ घरों में नौकरानी के रूप में काम करती हैं और मैं अपने पेरेंट्स की, अपने माता पिता की खिलौने बेचकर मदद करता हूँ। मैं स्कूल जाता हूँ और इवनिंग में केवल मैं शाम को ही खिलौने बेचता हूँ। मैं तीन घंटे एक दिन में मैं तीन घंटे एक दिन में वर्क करता हूँ और शाम को, रात को मैं पढ़ाई करता हूँ। राज ने कुछ खिलौने उससे ख़रीद लिए और वह उससे एक पार्ट सीख गया। उसको एक कुछ रियलाइज हुआ। उसने अपने मन में सोचा सोचा होगा कि यार ये तो इतना छोटा बच्चा है, अपने माँ बाप की तब भी मदद कर रहा है और मैं इतना बड़ा हो गया हूँ, इतना पैसा कमा रहा हूँ, मेरे माँ बाप ने पढ़ाया, मैं फिर भी मदद नहीं कर रहा हूँ, है ना। तो यही चीज़ सोची उसने। लिखा हुआ है at a very small age, यानी कि बहुत छोटी सी उम्र में अर्जुन अपने पेरेंट्स की, अपने माता पिता की मदद कर रहा है। लेकिन राज जो कभी एक्सपेंसिव लाइफ स्टाइल तक पहुंच ही नहीं सकता था, पहुंचने में असमर्थ था, उसने अपने पेरेंट्स को नेगलेक्ट कर दिया, अनदेखा कर दिया। अब देखिए यहाँ पे ये तो थी story. अब आगे ये मैजिक वर्ड है जो हमें एक सीख देता है, इसको ध्यान दें कि it is your duty to take care of your parents when you get older and matured. जब आप बड़े हो जाओ, मैच्योर हो जाओ, तो आपका ये कर्तव्य बनता है कि आप अपने माता पिता की देखभाल करें। ठीक है डियर, तो ये story थी और ये मैजिक वर्ड था, ये हमने सब सीख लिया है। आगे इसकी जो एक्सरसाइज है, choose and write the correct option. तो इसका जो पहला क्वेश्चन है, Raj father owned a welding shop, तो इसमें डी ऑप्शन सही है। सेकंड नंबर है Raj was an average student, A option ठीक है। Three number, Raj began to earn a handsome salary and started to live a luxurious life, luxurious life यानी कि बी ऑप्शन ठीक है। फोर नंबर में है Raj company provided him a car, still Raj purchased a new car, C option सही है। फाइव नंबर पे Raj fathers requested him to give some money for his treatment, इसमें डी ऑप्शन सही है, डी पे टिक कर लेना है। नेक्स्ट सिक्स नंबर है, on an official tour Raj met a small boy named Arjun, तो अर्जुन कौन से ऑप्शन में है? ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है fill in the blanks using the correct option, जो टू ऑप्शन दिए हैं उसमें से जो करेक्ट है उसको फिल कर लेना है ब्लैंक में, खाली जगह में। Raj father use to work for more than twelve hours, तो यहाँ पे जो ट्वेल्व है ये सही है, यहाँ पे फिल कर लेना है। टू नंबर है Raj dream was to become a doctor, doctor fill कर लेना है यहाँ पे। थ्री नंबर पे है Raj asked Arjun why he was selling toys instead of studying, studying fill कर लेना है यहाँ पे। फोर नंबर पे Arjun replied my father met with an accident a year ago and he lost one hand, hand lost हुआ, हैंड नहीं रहा था उनका, तो यहाँ पे हैंड फिल कर लेना है।
आगे नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। सी नंबर है write T for true and F for false statement है ना। तो फर्स्ट नंबर है Raj was a middle aged man. Raj एक मिडिल एज मैन था, यानी कि अधेड़ आदमी था, तो सही है, ट्रू राइट कर लेंगे। Raj joined, second one, Raj joined a bachelor's degree course. Raj joined a bachelor's degree course, ये भी ट्रू है, ट्रू राइट कर लेंगे। थ्री नंबर पे है Raj did not buy a new house and a new car, तो उसने खरीदा था इसलिए ये फॉल्स कर देंगे इसको। नेक्स्ट वन है Arjun was selling fruits and vegetables, तो ये भी रॉन्ग हो जाएगा, अर्जुन जो है वो टॉयज बेच रहा था इसलिए इसको फॉल्स कर देंगे। ठीक है, नेक्स्ट फाइव नंबर है Raj gave money to his father for treatment. Raj ने अपने पिताजी को इलाज के लिए पैसे दिए, तो ये भी फॉल्स है, पैसे नहीं दिए थे उसने। नेक्स्ट वन है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। सबसे पहला क्वेश्चन है हु वाज राज, तो इसका आंसर राइट राइट कर लेंगे। Raj was a middle aged man. Raj was a Raj was a middle aged man. Second number है what did Raj father owned, तो इसका आंसर राइट कर लेंगे Raj father owned a welding shop. Three number पे what was the Raj dream Raj dream, Raj का सपना क्या था, तो Raj dream was to become a doctor. Four number है who was Arjun and how did Raj meet him, Arjun कौन था, राज उससे कैसे मिला, तो आंसर राइट करेंगे Arjun was a small boy, full stop के बाद राइट करेंगे Raj Raj met him on an official tour. Fifth number है what happened with Arjun father after accident, accident के बाद अर्जुन के फादर के साथ क्या घटना हुई, तो इसका आंसर राइट कर लेंगे Arjun father lost his hand after accident. Next है reasoning time, describe about Raj and his father, यहाँ राज और उसके पिता के बारे में बताना है, तो आंसर राइट कर लेंगे Raj was a middle aged man, he was an average student in his school, his dream was to become a doctor. अब राज के पिता के बारे में राइट करेंगे Raj father owned a welding shop and used to work for more than twelve hours a day to lead a decent living. Next second number है do you also respect your parents, what you do in your daily life to help your mother and father, तो इसका आंसर राइट कर लेंगे yes I also respect and love my parents, I help my mother in her work and I help my father also in his work. आगे है फन टाइम, तो फन टाइम में ये जो है बर्ड ग्रेड में ढूंढना है, कुछ जो है शब्द दिए हुए हैं जैसे डॉक्टर, ड्रीम, लग्जरीज, तो एक मैं ढूंढ दे रहा हूँ, बाकी आप खुद ढूंढ लेंगे। जैसे यहाँ पे मैंने पहला वाला डॉक्टर ढूंढा है ये, और इसको इस तरह से एन सर्किल यानी कि सर्किल कर देना है, ठीक है। तो ये डॉक्टर हो गया। इस तरह से बाकी सभी आपको ढूंढ लेने हैं। तो this was the video of this chapter. Now we will meet in next chapter with new video. तब तक के लिए thank you, have a nice day.